हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। सो गाइस, आज हम आपके लिए एक पेपर लेकर के आए हैं। ये भी m.ed entrance exam का पेपर है जो कि पिछले सालों का है, ठीक है। तो इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके syllabus से मैच करते हुए हैं वो मैंने सारे एक जगह पर लिख लिए हैं और उन्हीं के आंसर्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं। यानी हम वो सारी चीज़ें ही देखेंगे जो हमारे syllabus का हिस्सा हैं, ठीक है। जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको मैंने रिमूव कर दिया है, इसलिए आप पैनिक ना हो कि बीच के क्वेश्चंस आपने छोड़ दिए हैं। बीच के जो क्वेश्चंस इसमें कुछ पार्ट दिया हुआ है वो जनरल अवेयरनेस का पार्ट है, वो अब syllabus का हिस्सा नहीं है, इसलिए मैंने उसे रिमूव कर दिया है, ठीक है। तो जो भी आपका syllabus है उसी के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं। ये जो पूरा पेपर है ये आपको दो वीडियोस में देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें लगभग 70 क्वेश्चंस के आसपास हैं, जिसे मैंने दो पार्ट्स में तोड़ दिया है, ठीक है। तो दो वीडियोस आपको मिलेंगी इसकी, पार्ट वन और पार्ट टू के रूप में, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ में और धीरे धीरे करके इस पूरे पेपर को कंप्लीट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन है हमारा, who said that adolescence is a period of stress and storm? Option A G Stanley Hall, option B Thorndike, option C Kohler, option D Jersild. किसने कहा है किशोरावस्था तूफान एवं तनाव का काल है? Option A G Stanley Hall, option B Thorndike, option C Kohler या ऑप्शन डी जर्सील्ड। तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी को पता होगा, जो कि क्या है, जी स्टैनले हॉल। बीएड के दौरान ये लाइन हमको बार बार बताई जाती है कि किशोरावस्था जो है वो तूफान और तनाव की या तूफान और झंझावत की अवस्था है। तो ये किसने कहा है? जी स्टैनले हॉल ने कहा है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a tool of thinking? Option A symbol and signs, option B language, option C intelligence या ऑप्शन डी इमेज। निम्नलिखित में से कौन चिंतन का साधन नहीं है? ऑप्शन ए संकेत एवं चिन्ह, ऑप्शन बी भाषा, ऑप्शन सी बुद्धि या ऑप्शन डी प्रतिभा। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि टूल्स ऑफ थिंकिंग होते क्या-क्या हैं, ठीक है। तो पांच जो होते हैं हमारे टूल्स होते हैं। पहला होता है हमारा इमेज, दूसरा होता है हमारा कॉन्सेप्ट, तीसरा होता है हमारा लैंग्वेज, चौथा होता है हमारा सिंबल और पांचवा होता है हमारा ब्रेन। तो ये पांच क्या होते हैं, हमारे टूल ऑफ थिंकिंग होते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इंटेलिजेंस। बुद्धि जो होती है वो हमारा टूल ऑफ थिंकिंग नहीं होती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इंटेलिजेंस, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा, which gland is known as master gland?
Option A adrenal gland, option B thyroid gland, option C pancreas या ऑप्शन डी पिट्यूटरी ग्लैंड। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? ऑप्शन ए एड्रीनल ग्रंथि, ऑप्शन बी कंठ ग्रंथि, ऑप्शन सी पैनक्रियाज या ऑप्शन डी पीयूष ग्रंथि। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पिट्यूटरी ग्लैंड यानी कि पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि जो होती है उसको मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, ठीक है। हालांकि मैंने इसे करा दिया है बट इसके आने के चांसेस बहुत कम हैं, बट आप एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो जो पीयूष ग्रंथि होती है उसे हम क्या कहते हैं? मास्टर ग्रंथि कहते हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, development of teaching machine and program learning are based on option A field theory, option B classical conditioning, option C Gestalt theory या ऑप्शन डी ऑपरेंट कंडीशनिंग। विक्रमित अधिगम और शिक्षण मशीन का विकास आधारित होता है ऑप्शन ए क्षेत्रीय सिद्धांत पर, ऑप्शन बी क्लासिकल अनुबंधन पर, ऑप्शन सी गेस्टाल्ट सिद्धांत पर या ऑप्शन डी क्रिया प्रसूत अनुबंधन पर। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सभी को याद होगा कि मैंने पढ़ाया है प्रोग्राम लर्निंग, और प्रोग्राम लर्निंग के बारे में मैंने बताया है स्किनर की थ्योरी में। तो स्किनर की थ्योरी कौन सी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका क्रिया प्रसूत अनुबंधन यानी कि ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी, ठीक है। तो स्किनर की थ्योरी का नाम क्या है? ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी, ठीक है। यहाँ पर ये जो ऑप्शन बी है ये क्लासिकल कंडक्टिंग लिखा हुआ है, तो यहाँ पर कंडक्टिंग ना होकर के क्या होगा? कंडीशनिंग होगा, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी किसकी है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन है हमारा, law of learning were propounded by option A E L Thorndike, option B P L Thorndike, option C Kohler या ऑप्शन डी पावलो। सीखने के नियमों का प्रतिपादन किया है option A E L Thorndike, option B P L Thorndike, option C Kohler या ऑप्शन डी पावलो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A E L Thorndike. E L Thorndike का पूरा नाम है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक। ये आपको याद रखना है क्योंकि कंफ्यूजन दे सकता है आपके लिए, इसलिए एडवर्ड ली थॉर्नडाइक आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इन्होंने जो तीन प्राइमरी नियम दिए थे वो कौन से थे वो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। मैं जितने भी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ इनके आंसर आपको ज़रूर कमेंट करके बताने हैं, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, army alpha test is related to option A verbal individual intelligence test, option B verbal group intelligence test, option C non verbal individual intelligence test या option D non verbal group intelligence test. Army alpha परीक्षण संबंधित है ऑप्शन ए शाब्दिक वैयक्तिक बुद्धि परीक्षण से, ऑप्शन बी शाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण से, ऑप्शन सी अशाब्दिक वैयक्तिक बुद्धि परीक्षण से या ऑप्शन डी अशाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण से।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा उसको बताने से पहले मैं आपको थोड़ी सी इसके बारे में हिस्ट्री बता देता हूँ। वर्ल्ड वॉर वन के समय में क्या हुआ कि अमेरिकन आर्मी थी, अमेरिकन आर्मी में बहुत सारे लोगों को भर्ती किया गया, ठीक है। भर्ती करने के बाद क्या हुआ कि उसमें से कुछ लोग पढ़े लिखे थे जबकि कुछ लोग इलिटरेट थे, यानी कि अनपढ़ थे, ठीक है। अब क्या हुआ कि ये टेस्ट इसलिए विकसित किए गए ताकि सभी को एक इंस्ट्रक्शन दिया जा सके, वो भी एक कॉमन भाषा में, ताकि सभी को सभी चीज़ें आसानी से समझ में आ सकें। क्योंकि कुछ लोग थे वो अलग भाषा बोलते थे, कुछ लोग थे वो अलग भाषा बोलते थे, ठीक है। इसीलिए कोई कन्फ्यूजन ना हो, हम जीत सकें युद्ध में, इसके लिए इन सभी के लिए एक टेस्ट डेवलप किया गया जिसे आर्मी अल्फ़ा टेस्ट कहा जाता है और आर्मी बीटा टेस्ट कहा जाता है। दो टेस्ट डेवलप किए गए, एक आर्मी अल्फ़ा टेस्ट और एक आर्मी बीटा टेस्ट, ठीक है। अब हम बात करेंगे आर्मी अल्फ़ा टेस्ट की और आर्मी बीटा टेस्ट की, ठीक है। जो आर्मी अल्फ़ा टेस्ट था वो उन लोगों के लिए बनाया गया जो लोग इलिटरेट थे, यानी कि अनपढ़ थे, ठीक है। तो अब जब कोई व्यक्ति अनपढ़ होगा तो उसको चीज़ें कैसे बताई जाएंगी, बोल करके बताई जाएंगी, क्योंकि वो लिख तो सकता नहीं है और ना लिखा हुआ वो पढ़ सकता है। इसीलिए जो अल्फ़ा टेस्ट था वो कैसा था, एक वर्बल टेस्ट था, ठीक है। आपको याद रखना है कि जो अल्फ़ा टेस्ट था वो कैसा टेस्ट था, वो एक वर्बल टेस्ट था, ठीक। अब जब वर्बल टेस्ट होगा तो अब किसी चीज़ को अगर हम बोलकर बता रहे हैं और हम हर व्यक्ति को अलग-अलग बताएंगे तो क्या ये सही होगा? नहीं। इसीलिए ये क्या है, एक ग्रुप में बताया जाने वाला टेस्ट है। यानी अल्फ़ा जो टेस्ट है वो कैसे बताया जाता है, वर्बली, यानी कि बोल के, और जब बोलकर हम बताएंगे ही तो हम कई सारे लोगों को एक साथ बोल के बता देंगे, एक साथ चीज़ों को समझा देंगे। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्बल ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट, ठीक है। यानी कि वर्बली बताया जाता था और ग्रुप में कई सारे लोगों को एक साथ बताया जाता था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर तो ये हो जाएगा। अब हम यहीं पर बात कर लेते हैं आर्मी बीटा टेस्ट की, ठीक है। तो आर्मी बीटा टेस्ट जो था वो उन लोगों के लिए बनाया गया था जो थोड़ा बहुत पढ़ लिख लेते थे, ठीक है। अब जब वो लोग पढ़ लेते थे तो ये टेस्ट कैसा बनाया गया, नॉन वर्बल। नॉन वर्बल का मतलब है कि उनको लिखा हुआ दे दिया जाता था और वो अपने मन से पढ़ के उसको चीज़ों को समझ लेते थे, ठीक है। अब क्या हुआ, तो बीटा टेस्ट कैसा होगा, तो वो कैसा होगा, नॉन वर्बल होगा। और जब नॉन वर्बल होगा तो वो ग्रुप में तो दिया नहीं जाएगा, सभी को एक एक पर्चा अलग से दे दिया गया, तो कैसा हो गया, इंडिविजुअल। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए आर्मी बीटा टेस्ट कैसा होता है, तो आपको ध्यान रखना है non verbal individual intelligence test होता है। कौन सा, बीटा टेस्ट, ठीक है। जबकि अल्फा टेस्ट कैसा होता है, वर्बल ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट होता है। तो इस क्वेश्चन का यानी कि आर्मी अल्फा टेस्ट जो है वो किस चीज़ से रिलेटेड है, तो वर्बल ग्रुप इंटेलिजेंस यानी कि शाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण से ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। आर्मी अल्फा टेस्ट और आर्मी बीटा टेस्ट ये इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं, ये m.ed के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाएंगे वो अलग बात है। इसके अलावा ये यूपी टेट सी टेट में भी पूछे जाते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारा two factor theory of intelligence. Two factor theory of intelligence किसने दी है? ऑप्शन ए टर्मन ने, ऑप्शन बी थॉर्नडाइक ने, ऑप्शन सी स्पीयरमैन ने या ऑप्शन डी थर्स्टन ने। बुद्धि के द्वितत्व सिद्धांत को समर्थन दिया। Option A Terman, option B Thorndike, option C Spearman या ऑप्शन डी थर्स्टन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्पीयरमैन। स्पीयरमैन ने क्या दिया था? Two factor theory of intelligence दी थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है intelligence of student having superior academic achievement is related to. Option A abstract intelligence, option B concrete intelligence, option C social intelligence या ऑप्शन डी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। उत्कृष्ट शैक्षिक उपलब्धि वाले विद्यार्थियों की बुद्धि संबंधित होती है। ऑप्शन ए अमूर्त बुद्धि, ऑप्शन बी मूर्त बुद्धि, ऑप्शन सी सामाजिक बुद्धि या ऑप्शन डी व्यवहारिक बुद्धि। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। जो लोग एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर पाते हैं वो सारी चीज़ों को क्या कर पाते हैं, विजुअलाइज कर पाते हैं। इसीलिए जो उत्कृष्ट शैक्षिक उपलब्धि वाले बच्चे होते हैं वो उन सारी चीज़ों को जो वो पढ़ते हैं उनको क्या करते हैं, विजुअलाइज कर लेते हैं। और जब विजुअलाइज कर लेते हैं तो वो सारी चीज़ें उनके दिमाग में आसानी से बैठ जाती हैं, तो उनकी जो इंटेलिजेंस लेवल है वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, pick out the term which has not been used by Piaget. Option A assimilation, option B iconic, option C equilibration, option D schema. पियाजे द्वारा प्रयुक्त ना किए जाने वाले नाम छांटें। ऑप्शन ए आत्मसातीकरण, ऑप्शन बी दृश्य प्रतिमा, ऑप्शन सी साम्य धारण या ऑप्शन डी स्कीमा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आइकॉनिक। आइकॉनिक जो है वो इनके द्वारा प्रतिपादित या इनके द्वारा यूज़ नहीं किया गया था, जबकि इन्होंने equilibration, schema, assimilation, accommodation, adaptation इन सारे शब्दों का प्रयोग किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा match list one with list two. List one को लिस्ट टू से मैच करना है। तो अब आप ये वाला क्वेश्चन खुद से सॉल्व करके मुझे बताएंगे कि क्या कैसे मैच होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप इस तरीके से सॉल्व नहीं करेंगे कि ऑप्शन ए है ऑप्शन बी है। इसमें आप थ्योरी जो जैसे कि लिखा हुआ है कनेक्शनिज्म, तो कनेक्शनिज्म का करेक्ट आंसर क्या होगा वो उसके सामने लिखेंगे। ठीक है, क्लासिकल कंडीशनिंग तो उसका क्या होगा, गेस्टाल्ट थ्योरी तो उसका आंसर क्या होगा, इस तरीके से आप टाइप करके मुझे भेजेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा which one is not chief characteristic of infancy. Option A stability in physical mental development, option B attitude of repetition, option C imaginativeness, option D feeling of self love. कौन सी शैशवावस्था की मुख्य विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए शारीरिक मानसिक विकास में स्थिरता, ऑप्शन बी दोहराने की प्रवृत्ति, ऑप्शन सी कल्पनाशीलता या ऑप्शन डी आत्म प्रेम की भावना।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इमेजिनेटिवनेस, यानी कल्पनाशीलता। ठीक है, कल्पनाशीलता क्या होती है? ये बच्चे में शैशवावस्था के दौरान नहीं होती है, बाकी बच्चे में स्टेबिलिटी आने लगती है फिजिकल और मेंटल। इसके अलावा दोहराने की प्रवृत्ति आती है, कोई चीज़ वो सुनता है तो उसे बार बार रिपीट करता है। ठीक है, और अपने प्रति उसके अंदर लव भी जागृत हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इमेजिनेटिवनेस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, who enunciated theory of instinct? मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? ऑप्शन ए जेम्स ने, ऑप्शन बी वॉटसन ने, ऑप्शन सी विलियम मैकडूगल ने, ऑप्शन डी वुडवर्थ ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? विलियम मैकडूगल ने। विलियम मैकडूगल ने ही क्या दिया है? मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत दिया है। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है कि विलियम मैकडूगल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, which one is more suitable for development of individual? Option A heredity, option B environment, option C heredity plus environment, option D heredity into environment. व्यक्ति के विकास के लिए कौन अधिक उपयुक्त है? वंशानुक्रम, ऑप्शन बी वातावरण, ऑप्शन सी वंशानुक्रम प्लस वातावरण, या ऑप्शन डी वंशानुक्रम इनटू वातावरण। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option D heredity into environment, यानी कि वंशानुक्रम इनटू वातावरण जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है, जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो हमेशा क्या होता है, हेरिडिटी मल्टीप्लाई होती है एनवायरनमेंट के साथ में। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हेरिडिटी और इनटू एनवायरनमेंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, centre of intelligence is option A cerebral cortex, option B cerebellum, option C thalamus या ऑप्शन डी मेडुला। बुद्धि का केंद्र है option A cerebral cortex, option B अनुमस्तिष्क, ऑप्शन सी थैलेमस या ऑप्शन डी मेडुला। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है हमारा सेरिब्रल कॉर्टेक्स। ठीक है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स जो होता है ये सर के आगे वाले हिस्से में होता है और बाकी के जो तीनों पोर्शन हैं यानी कि हमारा सेरिबेलम, थैलेमस और जो मेडुला है ये सर, ये जो सर के पीछे वाले हिस्से में होता है। ठीक है, तो जो आगे वाला सर होता है यानी सर के जो आगे वाला हिस्सा होता है वही हमारे इंटेलिजेंस के लिए कार्य करता है। ठीक है, इसको अगर हम हिंदी में देखें, जैसे यहाँ पर सेरिब्रल कॉर्टेक्स लिखा हुआ है, जब हम इसको और डिफाइन करते हैं तो इसको क्या कहा जाता है, प्रमस्तिष्क के रूप में जाना जाता है। ठीक है, प्रमस्तिष्क आ जाए या फिर सेरिब्रल कॉर्टेक्स आ जाए, ठीक है, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला question, the first psychological laboratory was established by, ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार आपसे कराया है तो ये आप सभी कमेंट करके बताएंगे कि पहली मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना की थी किसने की थी। ऑप्शंस बताता हूं मैं, E L Thorndike, Pavlov, William Wundt या वॉटसन। तो इसे आप कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, who says that democracy is a government in which everybody has a share?
Option A Bode, option B है हमारा एरिस्टोटल, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी या ऑप्शन डी है शीले। कौन कहता है कि प्रजातंत्र एक ऐसी सरकार है जिसमें सभी को सम्मिलित होना पड़ता है? Option A Bode, option B अरस्तु, ऑप्शन सी महात्मा गांधी या ऑप्शन डी सीले। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी सीले। जो जॉन रॉबर्ट सीले थे उन्होंने ही ये बात कही थी कि democracy is a government in which everybody has to share. ठीक है, यानी प्रजातंत्र एक ऐसी सरकार है जिसमें सभी को सम्मिलित होना पड़ता है। ठीक है, तो ये बात किसने कही थी? जॉन रॉबर्ट सीले ने कही थी। ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, who divides culture in the form of material and non material? Option A Lister Ward, option B Ogburn, option C M N Srinivas या ऑप्शन डी कॉम्टे। भौतिक तथा अभौतिक रूप से संस्कृति को किसने बांटा है? Option A Lister Ward, option B Ogburn, option C M N Srinivas या ऑप्शन डी काम्टे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है हमारा ऑगबर्न। ठीक है, ऑगबर्न या आगबर्न जो हैं हमारे वो क्या हैं, उन्होंने ही बांटा है कि जो, जो भी संस्कृतियां होती हैं वो भौतिक और अभौतिक रूप में विभाजित हो जाती हैं। ठीक है, तो ये याद रखना है कि किसने कल्चर को मटेरियल और नॉन मटेरियल में बांटा है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑगबर्न ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following is a barrier to social change? Option A economic development, option B scientific invention, option C vested interest या ऑप्शन डी प्रैग्मेटिक आउटलुक। निम्नलिखित में से कौन सामाजिक परिवर्तन में अवरोधक है? ऑप्शन ए आर्थिक विकास, ऑप्शन बी वैज्ञानिक अनुसंधान, ऑप्शन सी निहित स्वार्थ या ऑप्शन डी व्यवहारिक दृष्टिकोण। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को पता होगा कि क्या होगा, निहित स्वार्थ। ठीक है, जब भी हमारा स्वार्थ होता है किसी चीज़ में तो वो परिवर्तन का कारण नहीं बनता है, इसीलिए आपको याद रखना है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वेस्टेड इंटरेस्ट, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट, साइंटिफिक इन्वेंशंस और प्रैग्मेटिक आउटलुक की वजह से क्या होता है, समाज में परिवर्तन आते हैं। ठीक है, धीरे धीरे जब हम इकोनॉमिकली डेवलप करते हैं फिर क्या होता है, धीरे धीरे साइंटिफिक इन्वेंशंस होती हैं और उसी के बेसिस पर हमारा दृष्टिकोण भी बदलता हुआ चला जाता है और हमारे समाज में परिवर्तन आ जाता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा वेस्टेड इंटरेस्ट, यानी कि जो हमारे निहित स्वार्थ होते हैं उनकी वजह से सोशल चेंज में एक बाधा आ जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, what is modernisation? Option A to earn more money, option B adopting western culture, option C changing way of life या option D development of scientific temper. आधुनिकीकरण क्या है? ऑप्शन ए खूब पैसा कमाना, ऑप्शन बी पाश्चात्य संस्कृति अपनाना, ऑप्शन सी जीवन की राह बदलना या ऑप्शन डी वैज्ञानिक स्वभाव का विकास।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा चेंजिंग वे ऑफ लाइफ। ठीक है, चेंजिंग वे ऑफ लाइफ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानी कि जीवन की राह बदलना। जब हम मॉडर्नाइजेशन की बात करते हैं तो हम क्या करते हैं कि जो भी हमारी लाइफ होती है, जो कि रूरल लाइफ और बाकी सब चीज़ें होती हैं, उसको छोड़ करके हम एक नया जीवन अपनाते हैं। इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, जीवन की राह बदलना, यानी कि मॉडर्नाइजेशन हो जाना। ठीक है, तो आपको याद रखना है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है चेंजिंग वे ऑफ लाइफ, यानी कि जीने की राह बदलना। अगर हम बाकी के ऑप्शंस की बात करें तो क्या पाते हैं कि टू अर्न मनी, पैसा कमाना ही आधुनिकीकरण है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो जिसके पास पैसा है तो वो आधुनिक हो गया, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, एडॉप्टिंग वेस्टर्न कल्चर, यानी अगर हम वेस्टर्न कल्चर को अपना, अपना लेंगे तो हमारा विकास हो जाएगा, यानी हम मॉडर्न हो जाएंगे, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। ठीक है, और डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक टेम्पर, अगर हम बात करें साइंटिफिक टेम्पर के डेवलपमेंट की, तो अगर हम रूरल इंडिया की बात करें तो रूरल इंडिया में भी बहुत सारे डेवलपमेंट होते हैं जो कि साइंटिफिक होते हैं, तो क्या हम वो उस चीज़ को मॉडर्नाइजेशन से जोड़ सकते हैं? तो नहीं। यानी मॉडर्नाइजेशन का मतलब क्या हुआ, चेंजिंग वे ऑफ लाइफ, यानी जो लाइफ को जीने की तरीका है वो बदल जाए, वही क्या कहलाता है, चेंजिंग वे ऑफ लाइफ, और वही मॉडर्नाइजेशन होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, who holds that ultimate reality is spiritualism? Option A realism, option B pragmatism, option C individualism या ऑप्शन डी नेचुरलिज्म। कौन मानता है कि अंतिम वास्तविकता आध्यात्मिकता है? ऑप्शन ए यथार्थवाद, ऑप्शन बी प्रयोजनवाद, ऑप्शन सी आदर्शवाद या ऑप्शन डी प्रकृतिवाद। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आइडियलिज्म। आदर्शवाद जो है वही मानता है कि जो अंतिम वास्तविकता है वो आध्यात्मिकता है। ठीक है, यानी अंतिम सत्य क्या है, आध्यात्मिक होना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, idealist consider themselves as a creators and determines of methods not devotees of some one method, who remarked? Option A Adams, option B Butler, option C Ross या ऑप्शन डी प्लेटो। किसने कहा आदर्शवादी अपने को किसी एक विधि का दास न मानकर विधियों का निर्माता व निर्धारणकर्ता समझते हैं? Option A Adams, option B Butler, option C Ross या ऑप्शन डी प्लेटो। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? बटलर। जो बटलर हैं उन्होंने ये बात कही थी कि जो आइडियलिस्टिक लोग होते हैं वो अब एक विधि पर टिके नहीं रहते, वो विधियों का निर्माण करते रहते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बटलर। ठीक, अगला क्वेश्चन है हमारा, fundamental principle of which school of philosophy is that ideas are more important than object? Option A idealism, option B realism, option C existentialism या ऑप्शन डी नेचुरलिज्म। किस दर्शन के संप्रदाय का मूलभूत सिद्धांत है कि वस्तुओं की अपेक्षा विचार अधिक महत्वपूर्ण होते हैं? ऑप्शन ए आदर्शवाद, ऑप्शन बी यथार्थवाद, ऑप्शन सी अस्तित्ववाद या ऑप्शन डी प्रकृतिवाद।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आइडियलिज्म। आइडियलिज्म ये मानता है कि वस्तुओं की अपेक्षा जो विचार हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। विचारों पर ही जोर किसने दिया है? आइडियलिज्म ने विचारों पर जोर ज़्यादा दिया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, who supports that the child needs to learn in natural environment? Option A idealists, option B naturalists, option C realists या ऑप्शन डी प्रैग्मेटिस्ट्स। कौन समर्थन करता है कि बच्चे को प्राकृतिक वातावरण में शिक्षित होना चाहिए? ऑप्शन ए आदर्शवादी, ऑप्शन बी प्रकृतिवादी, ऑप्शन सी यथार्थवादी या ऑप्शन डी प्रयोजनवादी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रकृतिवादी। प्रकृतिवादी सोचते हैं कि जो बच्चा है हमारा उसे नेचुरल एनवायरनमेंट में ही सीखना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, according to naturalism what is truth? Option A idea is truth, option B truth is not permanent, option C whatever can be experimentally verified is truth या option D which can be felt through senses. प्रकृतिवाद के अनुसार सत्य क्या है? ऑप्शन ए विचार सत्य है, ऑप्शन बी सत्य स्थायी नहीं है, ऑप्शन सी जो प्रयोग द्वारा सिद्ध किया जा सके वही सत्य है, या ऑप्शन डी जो ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस किया जा सके। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस किया जा सके ही वही क्या होता है, सत्य होता है। प्रकृतिवादी मानते हैं कि which can be felt through senses is called truth. ठीक है, तो ये इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. अगला क्वेश्चन है हमारा, which school of philosophy regards the whole universe as a huge machine? Option A pragmatism, option B naturalism, option C realism या ऑप्शन डी आइडियलिज्म। दर्शन शास्त्र की कौन सी विचारधारा संपूर्ण विश्व को एक विशाल यंत्र मानती है? ऑप्शन ए प्रायोजनवाद, ऑप्शन बी प्रकृतिवाद, ऑप्शन सी यथार्थवाद या ऑप्शन डी आदर्शवाद। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो एग्जैक्टली मुझे कहीं नहीं मिला। ठीक है, ना मैंने ये कहीं पढ़ा है, ना मुझे ये किसी फिलॉसफी की किताब में मिला है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप होल्ड करके डाल दीजिए, इसको मैं देखता हूँ, अगर मुझे इसका आंसर मिलता है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। ठीक है, और अगर इस क्वेश्चन का आंसर आपको कहीं मिले तो आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है क्या, साथ ही साथ उसका स्क्रीनशॉट मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, the main aim of idealistic education is? Option A creation of new values, option B social development, option C self realization या option D training of senses. आदर्शवादी शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है? ऑप्शन ए नए मूल्यों का निर्माण, ऑप्शन बी सामाजिक विकास, ऑप्शन सी आत्मानुभूति या ऑप्शन डी ज्ञानेंद्रियों का प्रशिक्षण। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आत्मानुभूति। आत्मानुभूति आदर्शवादी शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
यानी self realization is the main aim of idealistic education. ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, which one is not a form of realism? Option A sense realism, option B social realism, option C neo realism या ऑप्शन डी बायोलॉजिकल रियलिज्म। कौन यथार्थवाद का रूप नहीं है? ऑप्शन ए ज्ञानेंद्रिय यथार्थवाद, ऑप्शन बी सामाजिकतावादी यथार्थवाद, ऑप्शन सी नव यथार्थवाद या ऑप्शन डी जीव वैज्ञानिक यथार्थवाद। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बायोलॉजिकल रियलिज्म, यानी जीव वैज्ञानिक यथार्थवाद। अगर हम बात करें रियलिज्म की तो कितने फॉर्म होते हैं, तो इसके चार फॉर्म होते हैं। ठीक है, पहला आपको दिया है सेंस रियलिज्म यानी कि ज्ञानेंद्रिय यथार्थवाद, दूसरा दिया है सोशल रियलिज्म सामाजिकतावादी यथार्थवाद, तीसरा दिया हुआ है नियो रियलिज्म यानी नव यथार्थवाद। इसके बाद जो चौथा आता है वो हमारा आता है ह्यूमनिस्टिक, ह्यूमनिस्टिक रियलिज्म। ठीक है, तो ये आपको चारों याद रखने हैं कि सेंस रियलिज्म होता है, सोशल रियलिज्म होता है, नियो रियलिज्म होता है और चौथा जो होता है वो होता है ह्यूमनिस्टिक रियलिज्म। तो ये चारों आपको याद रखने हैं। ठीक है, और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बायोलॉजिकल रियलिज्म, क्योंकि ऐसा कोई टर्म नहीं होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है project method was formulated by option A Kilpatrick, option B Herbart, option C Ratke या option D John Dewey. Project विधि का प्रतिपादन किया ऑप्शन ए किलपैट्रिक ने, ऑप्शन बी हर्बर्ट ने, ऑप्शन सी राटके ने या ऑप्शन डी जॉन डेवी ने। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए किलपैट्रिक। जो किलपैट्रिक थे हमारे, इनका पूरा नाम क्या था, विलियम किलपैट्रिक। विलियम किलपैट्रिक ने ही प्रोजेक्ट मेथड दिया था और कब दिया था, तो 1918 में इन्होंने ये मेथड दिया था। ये आपको याद रखना है, प्रोजेक्ट मेथड किसने दिया था, तो ये दिया था विलियम किलपैट्रिक ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, God make all things good, man meddles with them and they becomes evil, exhorted by option A Plato, option B Aristotle, option C Rousseau या ऑप्शन डी पेस्टालॉजी। ईश्वर सभी वस्तुओं को अच्छा बनाता है, मनुष्य के हस्तक्षेप से खराब हो जाती हैं, इस तथ्य का समर्थन किया है ऑप्शन ए प्लेटो ने, ऑप्शन बी अरस्तु ने, ऑप्शन सी रूसो ने या ऑप्शन डी पेस्टालॉजी ने। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी रूसो। रूसो ने ये बात कही है कि ईश्वर सभी वस्तुओं को अच्छा बनाता है लेकिन मनुष्य के हस्तक्षेप से वो खराब हो जाती हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, रूसो। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, pragmatism believes in option A perennial ideas and values, option B changing ideas and values, option C permanent ideas and values या option D none of the above. प्रयोजनवाद की मान्यता है ऑप्शन ए चिरंतन आदर्शों एवं मूल्यों में, ऑप्शन बी परिवर्तनशील आदर्शों एवं मूल्यों में, ऑप्शन सी स्थायी आदर्शों एवं मूल्यों में या ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? परिवर्तनशील आदर्शों एवं मूल्यों में, यानी कि चेंजिंग आइडियल्स एंड वैल्यूज़। यानी प्रैग्मेटिज्म बात करता है कि जो परिस्थितियों के अनुसार जो हमारे आइडियल्स होते हैं और वैल्यूज़ होती हैं, यानी हमारे आदर्श और मूल्य बदलते रहते हैं, ठीक है। तो प्रैग्मेटिज्म यानी प्रयोजनवाद बात क्या करता है कि जो भी स्थिति होती है उसी के अकॉर्डिंग हमारे जो मूल्य हैं, आदर्श हैं, वो बदलते रहते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, changing ideals and values, यानी कि परिवर्तनशील आदर्शों एवं मूल्यों में, ठीक है। तो इस वीडियो में हम 30 क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। इसके बाद जो अगली वीडियो आएगी उसमें बाकी के सारे क्वेश्चंस हम कवर करेंगे, ठीक है। इन सारे क्वेश्चंस को आप तैयार कर लीजिए क्योंकि ये भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। जो एक क्वेश्चन बीच में छूटा हुआ है मैं लगातार उसको सर्च कर रहा हूँ, अगर वो कहीं मिलता है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और हमारे चैनल को, वीडियोस को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।